हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Malwa Study Club में। आज हम देखेंगे मैथ का most important chapter ratio and proportion. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर इसलिए है क्योंकि आपको बाकी सब चैप्टर्स, चाहे वो टाइम एंड वर्क हो, चाहे वो एज के सम हो, चाहे वो परसेंटेज के सम हो, और कोई भी चैप्टर हो, आपको रेशो उन सब में मिलेंगी। और अगर आपका ये कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो आपको बाकी सम करने में दिक्कत आ सकती है। इसलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो ये एक बिगिनर लेवल की वीडियो बनेगी जिसमें आपको कंसेप्ट और बिगिनर लेवल के सम कराए जाएंगे। उसके बाद आपको और वीडियो जो कि एडवांस और टफ सम होंगे वो आपको कराया जाएगा नेक्स्ट वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। चलो देखते हैं फर्स्ट सम को। दो संख्याएं का अनुपात चार रेशो नौ है और उनका अंतर दो सौ पंद्रह है, तो उनमें से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। हमें क्या गिवन है? हमें गिवन है दो नंबर्स जो कि रेशो में है और उनका हमें डिफरेंस दिया हुआ है। इस सम को आप सिर्फ दो सेकंड में कर सकते हैं, जानिए कैसे। जो दोनों रेशो हैं, एक रेशो और रेशो दो, चार और नौ, तो हमें क्या करना है, अगर हमें अंतर दिया हुआ है तो हम दूसरी से पहली को घटा देंगे। तो कैसे करते हैं, नौ minus four is equal to five. जो हमें फाइव दिया हुआ है उसको हम डिवाइड कर देंगे जो हमें डिफरेंस दिया हुआ है। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। तो हमें क्या पूछा है, हमें पूछा है इनमें से छोटी संख्या क्या कीजिए। छोटी संख्या कौन है, चार, तो हमें इसे चार से मल्टीप्लाई कर देंगे। Four into forty three is equal to one seventy two. तो हमारा वन सेवेंटी टू किस ऑप्शन में है, हमारा वन सेवेंटी टू ए ऑप्शन में है, जो कि इसका राइट आंसर है। और अगर हमें बड़ी संख्या पूछी होती तो क्या करते, तो हम इसे नौ से मल्टीप्लाई करते, फोर्टी थ्री। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमें क्या गिवन है, हमें दो डिफरेंट टाइप्स के रेशो गिवन है और हमें फाइंड करना है combined ratio A ratio B ratio C. तो चलिए देखते हैं इसको कैसे करते हैं। इसको करने के लिए आपको एक आसान ट्रिक बताने वाला हूँ, तो कैसे करते हैं। सबसे पहले आपको इसको ऐसे लिख लेना है, A ratio B ratio C. तो हमें पहले वाली रेशो को लिखना है, ए रेशो बी कितना है, ए है थ्री, बी कितना है फोर। तो जो नेक्स्ट वाला है वो हमें, ये फर्स्ट वाली रेशो है, नेक्स्ट वाली क्या है, सी रेशो बी। ध्यान से देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर हमें कंफ्यूज करने के लिए बी लास्ट में दिया हुआ है, तो इसको कंफ्यूज, इससे कंफ्यूज मत होना, आपको सिंपली बी वाली ही वैल्यू उठानी है। बी की वैल्यू कितनी है, पाँच, तो हम नीचे पाँच लिख देंगे, और जो सी वाली वैल्यू है वो नीचे चार है, तो हम चार लिख देंगे। हमें सिंपली क्या करना है, हमें सिंपली क्या करना है, इसके पास वाले के साथ इसका पास वाला नंबर लिख देना है और इसके साथ वाला इसके साथ वाला लिख देना है। तो हमें इन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई करना है। फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी और फोर फोर ज़ार सिक्सटीन। तो ये हमारा राइट आंसर है फिफ्टीन, ट्वेंटी एंड सिक्सटीन। इस तरह के सम जब भी आपको मैं आएंगे तो आपको ये सिंपली मेथड यूज़ करना है और आप आसानी से उसको सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमें गिवन है three x is equal to five y is equal to four z और हमें फाइंड करना है x ratio y ratio z. तो कैसे फाइंड करने हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और हम इसे आसानी से कर सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ। आपको ऐसे पहले लिख लेना है x ratio y ratio z. जब हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है तो हम y और z को मल्टीप्लाई कर देंगे, x को छोड़कर फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी। और जब हमें y की वैल्यू फाइंड करनी है तो हम थ्री और z, x और y का मल्टीप्लाई कर देंगे, सॉरी x और z का मल्टीप्लाई कर देंगे, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व। और जब हमें z का फाइंड करना है तो हम x और y को मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन। तो ये हमारा राइट आंसर है जो कि बी ऑप्शन में है। B option is the right answer. काफ़ी आसान क्वेश्चन था, आपको एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमें गिवन है ए रेशो बी और बी रेशो सी, तो हमें फाइंड करना है ए रेशो सी। तो कैसे करते हैं, सबसे पहले हमें इनको कंबाइन करना होगा। वो कैसे करते हैं देख लीजिए, हमने पहले भी किया है। A ratio B ratio C, A की वैल्यू कितनी है सेवन, बी की वैल्यू नाइन और सेकंड वाले में बी की वैल्यू है फाइव और सेवन सी की वैल्यू है। इसके साथ वाला ये प्लॉट ले लेगा फाइव और इसके साथ वाला ये ले लेगा। तो इनको करते हैं आपस में मल्टीप्लाई। सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, नाइन फाइव ज़ार फोर्टी फाइव और नाइन सेवन ज़ार सिक्सटी थ्री। तो हमें फाइंड करना है सिंपली ए और सी, तो हम इन दोनों को कंबाइन करेंगे, इन दोनों की कंपैरिजन करेंगे। कितना है thirty five and ratio sixty three. ये दोनों किसी कॉमन टेबल पर जा रहे हैं, अगर जा रहे हैं तो हम इन्हें कट कर देंगे। ये जा रहे हैं सेवन के टेबल में, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव और सेवन नाइन ज़ार सिक्सटी थ्री। तो five ratio now is the right answer. किस ऑप्शन में है? ये ऑप्शन ए में है, जो कि हमारा राइट आंसर है। तो ये सम भी हमने कर लिया। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमें क्या गिवन है, x is equal to one point four into y and y is equal to one point three into z, और हमें फाइंड करना है x ratio y ratio z। काफ़ी ट्रिकी सम है, चलिए देखते हैं इसको कैसे करते हैं आसान तरीके से। हमें गिवन है x is equal to one point four into y and y is equal to one point three into z। जे y इधर मल्टीप्लाई है उधर जाकर डिवाइड हो जाएगी, x upon y is equal to one point four वैसे रह जाएगा इधर, और z इधर मल्टीप्लाई है इधर y के नीचे आ जाएगा, y upon z is equal to one point three. जहाँ पर हमें x रेशो y की वैल्यू और y रेशो z की वैल्यू आ जाएगी different different. X ratio y, x की वैल्यू कितनी है वन और y की वैल्यू है फोर, और दूसरी वाली y की वैल्यू कितनी है वन और z की वैल्यू कितनी है थ्री। तो इसको कैसे कंबाइन करना है ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया। तो इसका आंसर मुझे आप खुद से सॉल्व कर कर मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे, तो इसलिए मैंने आपको इसकी ऑप्शन नहीं दी। तो एक्स रेशो वाई जेड की आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे कि इसको मर्ज कर कर। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में हमें गिवन है एक रेशो दो रेशो तीन रेशो के अनुपात में कोई संख्या है और उसका योग उसकी एडिंग 24 है। तो पहली और चौथी संख्या की एवरेज फाइंड कीजिए। हमें इसमें औसत फाइंड करनी है। तो हमारे पास संख्या कितनी है, चार तीन सात और दो नौ और एक दस। हमारे पास दस संख्या का योग कितना है चौबीस, और हमें फाइंड करनी है एक और चार पाँच संख्या की। तो दस अगर चौबीस है तो उसका आधा पाँच किसके बराबर होगा बारह के। और हमें कितनी संख्या की फाइंड करनी है, दो संख्या की, एक और चार की, तो तो इसे हमें दो से डिवाइड कर देंगे और six is the right answer जो कि फर्स्ट ऑप्शन में है।